Hey everyone, welcome back on my YouTube channel Pathology Lectures by Tarni Goswami. So as you know, in the previous video हमने बात की थी about the cell injury की बेसिकली होती क्या है। सो, आज इस वीडियो में इससे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और मैं आपको इस तरीके से प्रॉपर uh, समझाती रहूँगी एक एक पैराग्राफ, ठीक है। सो, आज हम बात करेंगे कि what are the cellular adaptation, what are the reversible injury and what are the irreversible injuries, ठीक है। So let get start. The first one is when there is increased functional demand, जब काम की ज़्यादा डिमांड हो जाए, the cell may adapt to changes which are expressed morphologically, which then revert back to normal after the stress is removed. मतलब कि अगर आपसे कहा जाए कि आपको बहुत सारा काम करना दे दिया जाए, ठीक है, मतलब कि फंक्शनल डिमांड बढ़ा दी, तो क्या होगा, मॉर्फोलॉजिकली चेंजेस आएँगे, मतलब दिखने में चेंजेस आएँगे। क्यों आएँगे? देखो, जब एकदम से एग्जाम्स होते हैं, बहुत सारा स्ट्रेस होता है हमारे ऊपर, बहुत सारा काम होता है, तो क्या होता है, हम दिखने में थोड़ा अजीब से जाते हैं ना, लाइक कहते हैं यार तुम्हारे तो एग्जाम थे, तुम तो पतले हो गए, या थोड़े से डार्क सर्कल्स एंड ऑल हो जाते हैं, तो क्या हुआ, मॉर्फोलॉजिकली चेंजेस आए। सेकेंड हम बात करेंगे, और जैसे ही स्ट्रेस हट जाता है, मतलब कि जैसे हमारे एग्जाम्स ओवर हो जाते हैं, हमारे जो ब्लैक स्पॉट्स वगैरह पड़ गए हैं या जो कमज़ोरी से दिखती है चेहरे पे, वो सब ख़त्म हो जाती है, ठीक है। सेकेंड हम बात करेंगे रिवर्सिबल इंजरी के बारे में। When the stress is mild to moderate and the injured cell may be recover. अगर स्ट्रेस ज़्यादा नहीं है, ठीक ठीक है, ज़्यादा नहीं है, तो क्या हो सकता है, सेल इंजरी रिवर्सिबल हो सकती है। अगर बहुत सीवियर है तो सेल की डेथ भी हो सकती है, that is irreversible. Next, the residual effects of reversible cell injury may persist in the cell as the evidence of cell injury at the subcellular level, जिसको कहते हैं सब सेलुलर चेंजेस। सो आपको इस वर्ड से क्या समझ में आया? इस वर्ड से हमें ये समझ में आया कि कभी अगर आपकी कोई चोट लगती है तो वो घाव का निशान रह जाता है ना फॉर ऑलवेज, ऐसा होता है, ठीक है, या एक छोटा सा दाग बना रहता है। तो वो क्या है कि अगर किसी के रिवर्सिबल इंजरी हुई है, आप यहाँ पर अच्छे से पढ़ो, अगर सेल में रिवर्सिबल इंजरी हुई है, मतलब सेल इंजरी तो रिवर्सिबल हो गई, बट उसका जो दाग है वो रह गया, उसको कहेंगे सब सेलुलर चेंजेस। और मेटाबोलाइट्स में accumulate within the cell, या फिर उस सेल के अंदर कुछ मेटाबोलाइट्स रह जाते हैं जिसको हम इंट्रासेलुलर एक्यूमुलेशंस भी बोलते हैं। तो I think इतना सबको प्रॉपर क्लियर हो गया होगा। In order to learn the fundamental of disease processes at cellular level, it is essential to have an understanding of the causes. तो आपको कॉजेज जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप <clears throat> डिसीज़ को सेल लेवल पे जानना चाहते हो तो। कॉज के साथ साथ आपको मैकेनिज्म क्या है, मतलब कि पैथोजेनेसिस क्या है सेल इंजरी की या सेल एडेप्टेशन की, वो भी जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले इन्होंने बोला कि यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे aetiology of the cell injury. So broadly इन्होंने दो मेजर वेज में इसको डिवाइड किया है। First one is genetic, second one is acquired. बचपन से है, जेनेटिक है, या फिर हमने एक्वायर्ड करी है बाद में। So the genetic cause of various disease are discuss in chapter nine. तो चैप्टर नाइन में स्पेशली आपको जेनेटिक डिसीज ही पढ़ाई गई है, तो तब डिस्कस किया जाएगा। The acquired cause of disease comprise vast majority of common diseases affecting mankind. तो बेसिकली ये बताया कि भाई एक्वायर्ड है तो किस किस से हो सकती है। सो एक्वायर्ड के अंदर यहाँ पर उन्होंने काफ़ी कुछ कैटेगराइज किया है, तो इसको पढ़ लेते हैं, पेपर में लिखना ज़रूरी है। तो देखो Hypoxia या ischaemia दोनों में डिफरेंस पता है। Hypoxia मतलब कि ऑक्सीजन की कमी, ischaemia मतलब कि कहीं पर किसी पर्टिकुलर ऑर्गन तक ब्लड सप्लाई नहीं हो रही, इसको बोलते हैं ischaemia. या फिर फिजिकल एजेंट्स या chemical agents, drugs, microbial agents, immunological agents, nutritional derangement और एजिंग। तो ये सारे पॉइंट आपको अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। उसके आगे साइकोजेनिक, आइट्रोजेनिक और इडियोपैथिक। साइकोजेनिक मतलब कि मेंटल लेवल पे, आइट्रोजेनिक मतलब कि because of physician की दवाई की वजह से, एंड इडियोपैथिक मतलब कि पता ही नहीं कि हुआ क्यों है, ठीक है। तो ये टेन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। एटियोलॉजी में क्या पढ़ा है, genetic factors and acquired factors. Acquired में आपको यहाँ पर टेन चीज़ें लिख कर आनी है, <clears throat> ठीक है। एक्चुअली मेरा थोड़ा गला ख़राब है तो <clears throat> थोड़ी बहुत आपको ऐसे खराशे से पता चलती रहेंगी, बट because of lectures बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है तो मैं इसको कंटिन्यू करती रहती हूँ, ठीक है। चलो अब यहाँ पर इन्होंने पहली बात की कि Hypoxia और ischaemia को एक्सप्लेन कर रहे हैं। <clears throat> So cells of different tissues essentially require oxygen to generate energy and perform metabolic function. तो हर एक सेल को भाई <clears throat> oxygen की ज़रूरत है, because without oxidation कुछ नहीं हो सकता। Deficiency of oxygen or hypoxia result in failure to carry out these activities by the cells. Oxygen नहीं मिलेगी तो सेल अच्छे से काम नहीं कर पाएगी। And hypoxia is the most common cause of cell injury. अब ये क्वेश्चन तुमसे तुम्हारे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, वाइवास में पूछा जा सकता है कि सेल इंजरी का मोस्ट कॉमन कॉज क्या है। क्या आंसर दोगे भाई? That is Hypoxia, ठीक है। Hypoxia अगर होता है तो दो रिजल्ट आ सकते हैं इसके। पहला result, the most common mechanism of hypoxic cell injury is by reduced supply of blood to cells due to interruption. मतलब कि या तो Hypoxia किसकी वजह से होता है? या तो किसी पर्टिकुलर ऑर्गन तक ब्लड ही नहीं पहुँच रहा है, मतलब कि अगर Hypoxia कब होगा, अगर ischaemia हो गया है तो Hypoxia होने के चांसेस हैं, या फिर Hypoxia में result from impaired blood supply from causes other than interruption, ठीक है। जैसे कि disorder of oxygen carrying RBC, RBC में कुछ ऐसी डिसीज हो गई जिसके से भी ऑक्सीजन कैरी नहीं कर पा रही है, जैसे कि एनीमिया हो गया है या कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग हो गई है, हार्ट डिसीज़ है, लंग डिसीज़ है, या फिर टिश्यूज़ को ज़्यादा ही ओवर डिमांड करने लगे हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट सबको क्लियर हुआ, Hypoxia एंड ischaemia वाला। यहाँ पर एक थोड़ा सा इन्होंने डायग्राम भी दिया हुआ है विच आर हाईली इंपॉर्टेंट और तुम्हें समझना भी चाहिए, ठीक है। यहाँ पर वही एक्सप्लेन किया है कि एक नॉर्मल सेल है, थोड़ा बहुत फंक्शनल डिमांड अगर बढ़ जाती है तो ये सारे एडेप्टेशंस आते हैं जिनको हम डिटेल में पढ़ेंगे, which are highly highly important, बहुत पूछे जाते हैं। अट्रॉफी, हाइपरट्रॉफी, हाइपरप्लेशिया, ये सब पढ़ाऊंगी मैं। ये रिवर्सिबल इंजरी है जिसके बारे में बताया था कि कुछ दाग धब्बे रह जाते हैं जिसको हम सब सेलुलर अल्टरनेशन या इंट्रासेलुलर एक्यूमुलेशन बोलते हैं। एंड लास्ट में हम पढ़ेंगे जो सेल की डेथ हो जाती है, that is irreversible cell injury, ठीक है। चलो नेक्स्ट उन्होंने बात किया about the physical agents. So physical agents क्या होते हैं? फिजिकल एजेंट्स लाइक कोई मैकेनिकल ट्रॉमा हो गया, रोड एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से सेल इंजरी हो गई, या कोई ज़्यादा हीट हो गया मतलब जल गए, या फिर ठंड से, ठंड की वजह से ट्रॉमा हो जाता है वो हो गया, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से रेडिएशन है, या एटमॉस्फेरिक प्रेशर में रैपिड चेंज आ गया। These all are the physical agents. Next ये बात करें अबाउट द केमिकल एजेंट्स। तो आपको ये सारे याद रखने की जरूरत नहीं है, तुम्हें बस वो दस पॉइंट याद रखने हैं जो मैंने शुरू में बताए थे। केमिकल में यहाँ पर थोड़े बहुत एग्जाम्पल दे, दे रहे हैं, तो एग्जाम्पल्स आपको पता होने चाहिए क्योंकि आपसे पूछे कि केमिकल एजेंट्स क्या होते हैं तो आप आंसर दे सको, ठीक है। जैसे कि ये सारी poisoning, cyanide, arsenic, mercury poisoning, strong acids हैं, एल्कलाई हैं, इंसेक्टिसाइड्स हैं, पेस्टिसाइड्स हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं आपके केमिकल्स के अंदर। नेक्स्ट ये बात कर रहे हैं about the microbial agents. So microbial agents जैसे कि आपके बैक्टीरिया है, रिकेट्सी है, viruses, fungi, protozoa, these all are the microbial agents. Next one is immunologic agent. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझना आपका ज़रूरी है क्योंकि आप कहोगे इम्यूनिटी तो हमारी बॉडी के लिए अच्छी होती है, तो इम्यूनिटी की वजह से हमारी सेल इंजरी कैसे हो सकती है, चलो इसको थोड़ा समझाती हूँ मैं। Immunity is double edged sword, मतलब कि, मतलब कि ये एक ऐसी तलवार है जो कि दोनों साइड से उसमें एज बने हुए, मतलब एक आप नॉर्मल तलवार जब देखते हो तो क्या होता है, देखो मेरी आर्ट अच्छी नहीं है तो मैं इसे बना देती हूँ। नॉर्मली तलवार जो होती है इसलिए एक साइड में उसके एजेस निकले होते हैं, बट इम्यूनिटी को बोलते हैं भाई दोनों साइड दो तलवारी है, ना वो गाना नहीं है, तू दो ताली, दो दो धारी तलवार या कटरीना कैफ का, तो वही वाली बात है कि इम्यूनिटी के लिए कौन सा गाना डेडिकेट कर रहे हैं, तू दो धारी तलवार या, क्यों? क्योंकि एक तरफ से तुम्हारे लिए बढ़िया चीज़ है, ठीक है। क्या कर रही है? It protects the host against various injurious agent but it may also turn lethal and causes cell injury, ठीक है। तो ये दोनों काम कर रही है। हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन, अगर हमारी बॉडी ने कुछ हाइपर सेंसिटिव ही हो गई, जैसे कि एलर्जी, अस्थमा, एलर्जिक अस्थमा होता है, it is hyper sensitivity reaction, या फिर एनाफाइलेटिक रिएक्शन, या फिर ऑटो इम्यून डिसीजेस, ठीक है। तो these all are come under the immunologic agents. चलो आगे बढ़ते हैं। Next one is nutritional derangement. Nutrition की कमी हो गई, जैसे कि अगर किसी को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहा है, ओवरऑल न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल रहा है, तो वो हो गया स्टारवेशन। प्रोटीन कैलोरी कम है तो मैरस्मस और क्वाशियोरकर। मिनरल्स की कमी होगी तो एनीमिया, ठीक है। सो उसके बाद नेक्स्ट आता है एजिंग। एजिंग की वजह से सेल इंजरी कैसे हो सकती है? सेलुलर एजिंग और senescence leads to impaired ability of cells to undergo replication and repair. अब जैसे जैसे बूढ़े होते जाते हैं तो भाई बॉडी के अंदर जो है वो रिपेयरिंग का काम बहुत कम होता जाता है, जिसकी वजह से सेल इंजरी हो जाती है। Psychogenic diseases, that is there are no specific biochemical और morphological changes in common acquired mental diseases due to mental stress है, जैसे कि डिप्रेशन है, शिजोफ्रेनिया, इन सब की वजह से कोई आपको दिखेगा तो नहीं कि मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस है, but it can affect the body, ठीक है। जैसे क्या होगा कि however problems of drug addiction, alcoholism, ये सब दिमाग की एक तरीके की साइकोजेनिक बीमारी है ना, कि अगर कोई बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करने लगा है, ड्रिंक करने लगा है, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसको लंग कैंसर हो सकता है, उसको लिवर सिरोसिस हो सकता है, which leads to cell injury. Next है iatrogenic causes. So although as per Hippocratic oath, every physician is bound not to do or administer anything that causes harm to the patient. तो उन्होंने कहा जैसे कि हिपोक्रेट्स की जो ओथ है उसमें उन्होंने क्या कहा है कि आपको ऐसा कुछ भी पेशेंट को नहीं देना है जो कि उसको हार्म करता है। There are some diseases as well as deaths attributed to the iatrogenic causes. तो पर इन्होंने कहा है कि ऐसी बहुत सारी डिसीज हैं जो कि मतलब बिकॉज ऑफ फिजिशियन की वजह से हो जाती है, ठीक है। Examples include occurrence of disease और death due to error in judgement by the physician. अगर फिजिशियन सही से ड्रग का जजमेंट नहीं कर पाया तो हो सकता है पेशेंट मर जाए, तो that is iatrogenic causes. Next, idiopathic diseases. Idiopathic means of unknown cause, वजह ही नहीं पता है भाई ऐसा क्यों हो गया, ठीक है। For example most common form of hypertension, hypertension most commonly 90% idiopathic है, नहीं पता ये क्यों है, ठीक है।
चलो सो, ये आज हमने यहाँ तक डिस्कस कर लिया है। इन द नेक्स्ट वीडियो हम इसके आगे का डिस्कस करेंगे, जिसमें मैं आपको बताऊंगी about the pathogenesis of cell injury. अगर आपको लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं so do like, share, subscribe और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना।